तारीख 19 मई दिन रवीवार एक हेलिकॉप्टर हाथ सेगी खबर ने पूरी दुनिया को सन्द करके रख दिया इरान के राजपती इब्राहिम राइसी और विदेश मंत्री हुसेन अमीर अब्दुल्ला हेन की हेलिकॉप्टर क्रैश में मौत हो गई है दुनिया भर के सभी लीडर इस खबर को सुनने के बाद हैरान थे किसी देश के राजपती को लेकर ऐसी अचानक दुखत खबर सामने आएगी ये किसी ने नहीं सोचा था इरान के राजपती इबराहिम राइसी पूर्वी अजर्बैजान प्रांत में बांध का उद घाटन करके लोट रहे थे और तब ही उनका हेलिकॉप्टर घने कोहरे में पहारी इलाके को पार कर रहा था इसी दौरान ये हादसा हुआ और हेलिकॉप्टर क्रैश होकर जमीन पर गिर पड़ा इस हादसे में राजपती और विदेश मंत्री समेट नौ लोगों की मौत हुई है इरान को राइसी की मौत का गहरा सद्मा लगा है राइसी को इरान के सर्वोच नेता अयातुल्ला अलीख खामनेई का उत्तुरा धिकारी माना जाता था खामनेई भी जल्द ही राइसी को अपना पद सौपने वाले थे इबराम राइसी ने जब जून 2021 में इरान की सत्ता संभाली तब उनके सामने घरेल उस्तर पर कई चुनोतियां थी इरान के सामाजिक हालात मुश्किल थे और अपने परमानु कारेकरम की वजह से अमेरिकी प्रतिबंद जहल रहा इरान गमभीर आर्थिक संकट का सामना कर रहा था लेकिन रैसी ने हर मुश्किल का डट कर सामना किया इसराइल पर हमास के हमले के बाद इसराइल की सक्त सेन्य प्रतिक्रिया ने इरान के लिए मुश्किल बढ़ाए लेकिन रैसी पहाड की तरा मजबूत खड़े रहे और हमास का साथ देते रहे लेकिन शिया बहुल देश को लीड करने वाले राइसी के बारे में हर कोई जानना चाहता है कि राइसी कहां से संबंद रखते थे और सत्ता में कैसे आए इब्राहिम राइसी का जन्म साल 1960 में उत्तरपूर्वी इरान के पवित्र शहर मशहद में हुआ इसी शहर में शिया मुसल्मानों के लिए सबसे पवित्र माने जाने वाली मस्जिद भी है वे कम उम्र में ही उचे ओहते पर पहुँच गए थे राइसी के पिता एक मौलवी थे राइसी जब सिर्फ 5 साल के थे तब ही उनके पिता का निधन हो गया था लेकिन राइसी अपने पिता की तरह पढ़ाई को तवज्जो देते थे इसी के साथ उन्होंने पश्चमी देशों से समर्थित मौहमद रजाश शाह के खिलाफ परदर्शनों में भी हिस्सा लिया था सिर्फ 20 साल की उम्र में ही उन्हें तेहरान के करीब स्थित कराज का महा अभियोजक नियुक्त किया गया था राइसी जब सिर्फ 25 साल के थे तब वो इरान के डिप्टी प्रोसीक्यूटर बन गए थे बाद में वो जज़ बने और साल 1988 में बने उन खूफिया ट्राइब्यूनल में शामिल हुए जिन्हें डेथ कमेटी कहा जाता था साल 2014 में वो इरान के महा भियोजक बन गए थे इरानी न्याय पालिका के प्रमुक रहे राईसी के राजनितिक विच्चार अती कट्टरपंथी माने जाते थे उन्हें इरान के कट्टरपंथी नेता और देश के सर्वोच चुधार्मिक नेता आयातुल्ला अली खामनेई का करीबी माना जाता था जून 2021 में उदारवादी हसन रुहानी की जगा इस्लामिक रिपबलिक इरान के राश्पती चुने गए थे बतादे की इसराईल और इरान दोनों 1989 तक एक दूसरे के सहयोगी हुआ करते थे इसी साल इरान में इस्लामिक क्रांती हुई और देश में एक ऐसी सरकाराई जो विचार धारा के स्कर पर इसराईल की कट्टर विरोधी थी अब इरान इसराईल के अस्तित्तु को सूईकार नहीं करता और उसके पूरी तरह से खात्मे की वकालत करता है दोनों देशों के बीच ये दुश्मनी गाजा युद के बाद और ज्यादा बढ़ गई वहीं इसराइल भी कहता है कि इरान उसके अस्तित्तु के लिए खत्रा है इसराइल कहता है कि इरान फिलिस्तीनी हत्यार बन समू हो और लेबनान में शिया गोट हिजबुला को फंड करता है